Hello, aspirants. Welcome to Gyanpete. मेरा नाम है Sunny दे और यह है मेरा छोटा सा पड़ीचे. हमारे इस channel में हम लोग आगे UPC के जितने भी subject है, उस subject से related क्या सवाल आया है, क्या trend है और हर एक subject के detail में हम लोग आप लोगों को परहाएंगे. मैं जो चीज आप लोगों को परहाऊंगा, वो होगा SA paper, Indian Society paper of GS Studies 1 and Sociology Optional. जैसे कि आप लोग देखी रहे कि SA paper में मैंने लिखा है 125, ऐसा क्यों? क्योंकि हर साल SA paper जो होता है, आप लोग का paper 1, वहाँ से 125 marks Indian Society से आता ही आता है, हम लोग दिखाएंगे और और जो GS1 paper है, यानि आप लोगों का paper 2, वहाँ से Indian Society से हर साल 75 marks common आता है, और जो sociology paper है, वो तो 500 marks का ही है, पर और एक चीज जहाँ पे मैं कहूंगा, कि आप लोगों ने शायद नजर नहीं दिया, वो यह है कि 2010 में अगर जो aspirants थे, उनका जो संख्या था 2019-2020 तक वो दुगना हो गया, अब ऐसा तो नहीं है ना कि population डबल हो गया from 2010-2020, तो aspirants कैसे बढ़ गये, क्यों बढ़ गये, कैसे बढ़ गये, ये हम लोगों का सवाल नहीं हो सकता, हम लोगों का जो सवाल है, वो यही होगा कि कैसे उन हजारों में पहुँचा जाए, जो हजार हर साल सिलेक्ट होते हैं, मतलब पहले अगर आप लोगों का जो competition था, वो सारे 5 लाकों में होता था, तो अब 11 लाकों में होगा, और दिन बदिन और भी बढ़ेगा, तो आप समझ ही सकते हैं, कि जो पूरा paper है, उसमें से हर एक number बहुत ही ज्यादा important है, आप लोगों को मैं दिखा दू, कि हर साल बहुत, मतलब कि Indian society जो paper है, वहाँ से last 3 सालों में 75 marks आते ही आते हैं, मतलब कि अब ही ये average ही बन गया, कि 75 marks आपको common मिलेगा GS studies 1 से, और essay paper से 125, ये आप लोगों के सामने हैं, इस साल का essay paper, जहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि जो 7 number का question है, सिर्फ साथ ही नहीं, 5, 6, 7, सभी Indian society से related ही थे, पर मैंने 125 कहा, क्योंकि हम लोगों को पता है कि section B से एक ही सवाल करना होता है, और उसका marks रहता है 125, तो जैसे कि मैंने एकदम पहले PPT में ही आप लोगों को कह दिया, तो मैं पढ़ाओंगा आप लोगों को essay paper का ये 125 बाला, जो सवाल है वो, उसके साथ Indian society, GS1 के अंदर जो आता है paper 2, उसके अंदर का 75 marks और sociology optional, ये रहा पिछले 5 सालों का वो सब सवाल जो ऐसे paper में आया था और जो Indian society से related है, यानि कि 125 marks, अब आप सभी संख्या को जोड देंगे, तो देखा जाएगा कि optional को लेके जो marks आएगा वो है 700, हाँ, इसी channel पे वो 700 marks में पढ़ाने वाला हूँ आप लोगों को, तो हम लोगों के साथ जुरे रहिएगा, आप लोगों के सामने अभी है General Studies 1 का वो सभी chapters जो हम लोग आगे डिसकस करेंगे, आज के लिए इतना ही धन्यवाद,